Hello students, Mohanlal Sukhadia university BA third year economics के आज के इस वीडियो में हम सिलेबस की चर्चा करेंगे। बीए थर्ड ईयर में दो पेपर चलते हैं। पहला पेपर है जिसका नाम है क्वांटिटेटिव टेक्निक्स इन Economics, अर्थशास्त्र में मात्रात्मक तकनीकें, और दूसरा पेपर है उसका नाम है इंटरनेशनल Economics, अंतर्राष्ट्रीय अर्थशास्त्र। आज के इस वीडियो में हम पहले पेपर के सिलेबस की चर्चा करेंगे जिसका नाम है क्वांटिटेटिव टेक्निक्स इन Economics. इस पेपर में आपके पाँच यूनिट है। यूनिट फर्स्ट है, उसमें है स्टेटिस्टिक्स, सांख्यिकी, उसकी परिभाषा, महत्व और सांख्यिकी का क्षेत्र व सीमाएँ। फिर है प्राइमरी एंड सेकेंडरी डेटा, प्राथमिक और द्वितीयक समंक, ये क्या होता है और इसको, इसकी संग्रह की विधियाँ कौन-कौन सी है कि प्राथमिक और जो द्वितीयक समंक है उसको हम कैसे कैसे कलेक्ट करते हैं। फिर है classification and tabulation of data, समंकों का वर्गीकरण तथा सारणीयन, ये कैसे किया जाता है, ये हम इसमें पढ़ेंगे। फिर है प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा, जो समंक है उनका प्रस्तुतिकरण कैसे किया जाता है, डायग्राम एंड ग्राफ, आरेख तथा ग्राफ के द्वारा। ये सारे टॉपिक आपके यूनिट फर्स्ट में आते हैं। अब है यूनिट सेकंड, इसमें है measures of central tendency, mean, median और मोड। जो केंद्रीय प्रवृत्ति के माप है माध्य, मध्यिका और बहुलक। माध्य कैसे निकालते हैं, मध्यिका कैसे निकालते हैं, बहुलक कैसे निकालते हैं, इंडिविजुअल सीरीज में कैसे निकालते हैं, व्यक्तिगत श्रेणी, खंडित और अखंडित श्रेणी में कैसे निकालते हैं, ये सब हम इसमें पढ़ेंगे। फिर है geometric mean and harmonic mean, गुणोत्तर माध्य और हरात्मक माध्य। गुणोत्तर माध्य है उसका मान कैसे निकालते हैं, हरात्मक माध्य है उसका मान कैसे निकालते हैं और इनका प्रयोग कहाँ-कहाँ किया जाता है, ये भी हम इसमें पढ़ेंगे। फिर है मेजर्स ऑफ डिस्पर्सन, जो अपकिरण है उसके माप जो आपके इसमें सिलेबस में है वो है रेंज है, मीन डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन, विस्तार, माध्य विचलन, प्रमाप विचलन, कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन, विचरण गुणांक है, क्वार्टाइल डेविएशन है, चतुर्थक विचलन है और स्क्यूनेस। इनका मान कैसे कैसे निकाला जाता है ये हम इसमें पढ़ेंगे। अब है यूनिट थर्ड। यूनिट थर्ड में है कॉरिलेशन। कॉरिलेशन इसका अर्थ कि सहसंबंध किसे कहते हैं, कार्य कारण संबंध तथा सहसंबंध, और कॉरिलेशन है, इसमें आपके दो मेथड है, एक तो है कार्ल पियर्सन वाला है और एक है स्पेयरमैन रैंक वाला कॉरिलेशन है। तो इसके द्वारा हम सहसंबंध कैसे निकालते हैं। फिर है प्रोबेबल एरर, संभाव्य त्रुटि। तो संभाव्य त्रुटि क्या होती है, ये कैसे निकालते हैं, ये भी हम इसमें पढ़ेंगे। फिर है सिंपल लीनियर रिग्रेशन, सरल रेखीय प्रतिगमन। इंट्रोडक्शन है इसका, लाइंस ऑफ रिग्रेशन, जो प्रतिगमन रेखाएं हैं वो क्या होती है, estimation of regression coefficient and regression lines, जो प्रतिगमन गुणांक व प्रतिगमन रेखाएं हैं उसको हम कैसे निकालते हैं और उनको जो रचना है वो कैसे की जाती है, उनका आकलन कैसे किया जाता है। अब है यूनिट फोर्थ। यूनिट फोर्थ में है आपके टाइम सीरीज है, जिसमें introduction, components of time series, measurement of trends, जो काल श्रेणी है इसकी प्रवृत्ति के मापने के आपके इसमें दो मेथड हैं, जिसमें पहला है मूविंग एवरेजेस एंड दूसरा है लीस्ट स्क्वायर्स, चल माध्य रीति और न्यूनतम वर्ग विधि। इसके द्वारा हम काल श्रेणी जो है ये ट्रेंड वैल्यू है वो निकालते हैं। फिर है इंडेक्स नंबर, सूचकांक, मीनिंग सूचकांक क्या होता है, सूचकांक significance and type of index number, सूचकांक के प्रकार तथा महत्व के सूचकांक कितने प्रकार के होते हैं। और फिर है सूचकांक बनाने की विधियाँ, methods of construction index number. इसमें आपके दो मेथड हैं, जिसमें पहला है सिंपल प्राइस रिलेटिव मेथड और दूसरा है एग्रीगेटिव मेथड्स। मूल्यानुपात की सरल माध्य रीति है और दूसरा है सरल समूह रीति। इसके द्वारा हम सूचकांक बनाते हैं। यह आपके फोर्थ यूनिट में आता है। अब है यूनिट फाइव, इसमें है sampling and type of sampling, जो प्रतिचयन या प्रतिदर्श ये क्या होता है, सैम्पलिंग कितने प्रकार की होती है, ये हम इसमें पढ़ेंगे। फिर है इंटरपोलेशन, अंतर्गणन, ये कैसे निकालते हैं, कैसे ज्ञात करते हैं। इसमें आपके तीन मेथड हैं, न्यूटन वाला है, बाइनोमियल है और लैग्रेंजियन मेथड है। इसके द्वारा हम इंटरपोलेशन या जो हिंदी में अंतर्गणन बोलते हैं वो निकालते हैं। फिर है स्टैटिस्टिकल सिस्टम इन इंडिया, भारतीय समंक व्यवस्था, जो डेटा वाली जो सिस्टम है इंडिया में, वो उसके जो डेटा कलेक्ट करते हैं उसके पब्लिकेशंस कौन-कौन से हैं, कौन-कौन जो एजेंसी है वो करती है, तो इसका हम सब इसमें पढ़ेंगे। फिर है national sample survey office NSSO और दूसरा है central statistical office CSO। NSSO और सीएसओ है, इसका क्या-क्या काम है, ये डेटा कलेक्ट करते हैं तो कैसे कैसे करते हैं, तो ये सब चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। तो ये आपके सिलेबस में पाँच यूनिट हैं।
आपकी स्क्रीन के ऊपर जो पेपर फर्स्ट है, इससे रिलेटेड बुक्स के नाम जो हैं वो आप जो स्क्रीन के ऊपर हैं, इसमें बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन आप इसमें S C Gupta fundamentals of applied statistics इस नाम से भी आती है, इंग्लिश में है ये, और कैलाशनाथ नागर की भी आती है, मेन एलिमेंट्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स सांख्यिकी के मूल तत्व नाम से आती है, हिंदी में भी अवेलेबल है, तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर आपको रेड कलर में एक लिंक दिखाई दे रहा है, triple W dot M L S U dot A C dot in. इस लिंक के माध्यम से आप सिलेबस डाउनलोड कर सकते हैं।